दोस्तों नमस्कार स्वागत है एक बाय फिट से आपके अपने यूट्यूब चैनल कॉम्पेटीशन यूज में तो जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते है यूपी बोल्ड की हर जानकारी आपके अपने चैनल कॉम्पेटीशन यूज के मादधे हमसे आप लोगों को दी जाती है तो दोस्तों इस वक्त की बड़ी ख़बर आप लोगों को बता दें जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं CBSE ने जो भी छात्र हैं उनके 10th में पढ़ने वाले उनकी परिक्षा इससागित कर दी है अब दोस्तों उन्हें इंटर्नल मार्क्स के बेसिस पर प्रमोट किया जाएगा लेकिन दोस्तों यूपी बोल्ड के छात्रों का असमंजस अभी भी बरकरार है और एक बड़ी दूविदा यहां पर यूपी बोल्ड के जो भी अधिकारी है उनके सामने यहां पर आ गई है पूरी खबर को इस वीडियो के माद्ध हम से आप लोगों को बताने वाले हैं तो यहां पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं दैनिक जागरंड की ओफीशल वेबसाइट है और यह दोस्तों अभी अभी का यह आर्टिकल है यहां पर मैं आप लोगों को टाइम भी दिखा देता हूँ क्या है टाइम यहां पर आप लोग देख सकते हैं आठ मईई 2021 यानि के आज ही का आर्टिकल और 7 बच के 23 मिनट का आर्टिकल है यानि के दोस्तों आदे घंटे पहले ही आर्टिकल लिखा गया है पूरा आर्टिकल देखने से पहले दोस्तों आप लोगों से रिक्वेश्ट है अगर आप भी यूपी बोल्ड की हर जानकारी सबसे पहले पाना चाते हैं और अथेंटिक वे में पाना चाते हैं तो चैनल को जरूर सबस्क्राइब कर लीजे और यहां पे दोस्तों क्या है दूविधा यहां पे आप लोग देख सकते हैं तो यहां पे मैं आप लोगों को पूरी खबर बता देता हूँ फिर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि क्या हल है इसका और क्या सॉल्यूशन हो सकता है तो यहां पे आप लोग देख सकते हैं यूपी बोल्ड दोजार एकिस सीबीसी वा यूपी बोल्ड की परिक्षा प्रदालिनी में अंतर बरकरार है सीबीसी में मासिक टेश्ट के अलावा च्छमाई वाडशिक परिक्षा का रिकाड़ पूरा ऑन लाईन है केंद्रिय बोल्ड चात्रों के प्रिदर्शन के अधार पर हाई स्कूल में असानी से प्रमोट कर सकता है लेकिन दोस्तों यूपी बोल्ड के चात्रों के सामने सबसे बड़ी दूविदा ये है कि जो भी उनके टेस्ट होते हैं उनका कोई भी ऑनलाइन रिकॉर्ड नहीं है तो यहां पे यही खबर यहां पे दी हुई है यहां पे आप लोग देख सकते हैं करोना की दूसरी लहर ने बड़ी संक्या में लोगों की सांसे चीन ली है और हजारों लोग बिमारी से जूज रहे हैं विकट दौर ने परिक्षालतियों की संक्या के हिसाब से सबसे बड़े परिक्षा संस्तान उत्ता प्रदेश मादमिक शिक्षा बोर्ड यानि के यूपी बोर्ड में सुधार करने का रास्ता भी दिखाया है इस समय परिक्षा होना संभव नहीं है वा केंदरिये शिक्षा बोर्ड यानि के सीबी एस-ई की तरह यूपी बोर्ड के चातर चातराओं को प्रमोट करने के इस्थिति में नहीं है यूपी बोल्ड के पास विद्धाल अस्तर पर होने वाली वर्ष भर्ड की परिक्षाओं का रिकॉर्ड नहीं है बोल्ड के साथ शाशन को भी इसका जो भी दोस्तों यहां पर प्रोमोशन का रास्ता है वो खोज रहा है यहां पर आप लोग देख सकते हैं असल में केंद्री शिक्षा माद में एक बोल्ड जो है दोस्तों यानि के सीबी एस्टी ने अपरेल मामें निर्णे लिया कि इस वर्ष हाई स्कूल की परिक्षा नहीं होगी परिक्षा अगली कक्षा में जो भी छात्र हुने अगली कक्षा में प्रमोट किया जाएगा इस समद्ध में दिशा निर्देश भी जारी कर दिये गए हैं इंटरमीडियेट के समद्ध में फैसला होना है इदर सीबी एस्टी वा यूपी बोल्ड के पार्ठे करम लगबग समान है लेकिन दोनों की परिक्षा प्रणाली में अंतर बरकरार है सीबी एस ऊके मार्सिक टेश्ट के लावा च्माई वा बार्शिक टेश्ट का जो भी रिकॉर्ड होता है दोस्तो ओनलाइन रहता है केंड़िये बोल्ड च्छातरि च्छातरों के प्रणशन के आधार पर हाई स्कूल में असानी से प्रमोट कर सकता है लेकिन दोसो यूपी बोर्ड में ऐसी कोई भी यहां पे जो भी ऑनलाइन रिकॉर्ड है दोसो चातों के प्रदर्शन का वो नहीं भेज़ जाता यहां पे आप लोग देख सकते हैं यूपी बोर्ड में कक्षा 9 की अर्दवार्शिक वार्शिक परिक्षा का रिकॉर्ड बोर्ड मुख्याले नहीं भेज़ जाता मासिक टेस्ट भी नहीं होते इस बार प्री बोल्ड यानि के हाई स्कूल वा इंटरमीडियर्ट परिक्षा दे पहले स्कूल इस तरह पर परिक्षा कराने पर जोड दिया गया फरवरी में इम्तिहान भी हुए लेकिन दोस्तों इसका रिकॉर्ड यहां पर बोल्ड के पास नहीं है यूपी बोल्ड के अधिकांश कॉलिज वित्वीन है जबकि राज़किये वासाशकिये कॉलिज एक तीहाई ही है अब जिलों में नवी और प्री बोल्ड का रिकॉर्ड मंगाना उचित नहीं है इत्ता जरूर है कि शाशनवा बोल्ड सीबीस्टी के निर्ने के बाद इसमें मन्थन कर रहा है संभव है कि आगे कोई रास्ता निकले देर सबे परिक्षा ही अंतिम विकल्प हो सकती है कोई सुझाव यहां पर दीजिए ताकि आपकी बात भी दोस्तों शाशन पर शाशन तक पहुंचे अभी दोस्तों आप लोगों को मैं ये भी बता दू कि अभी 10 की परिक्षा नेरस्त नहीं हुई है आप लोगों को अभी भी कोई प्रमोशन नहीं मिला है तो इसलिए आप दोस्तों अपनी तैयारी करते रहिए चाहें आप 10 में पढ़ते हूं या 12 में पढ़ते हूं अपनी पढ़ाई दोस्तों जारी रखिए और जो भी ऑफीशल अपडेट आएगी हमारे चैनल के माद्यम से आप लोगों को जानकारी दी जाएगी फिलाल दोस्तों वीडियो पूरी देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि यूट्यूब पर सिर्फ और सिर्फ हमारे चैनल आप लोगों को यूपी बोर्ड से जुड़ी हूई हर जानकारी देता है